Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सब अच्छे होंगे। आज आप सबके साथ अपने मोगरा के पौधे को शेयर करेंगे। अगर आपके मोगरा के पौधे में अभी तक कलियाँ बनना नहीं शुरू हुई हैं या आपके मोगरा के पौधे की ग्रोथ नहीं हो रही है, आपके मोगरा के पौधे में कलियाँ बनी हैं लेकिन खिल नहीं रही हैं, झड़ जाती हैं, आपके मोगरा के पौधे का फूल का साइज़ जो छोटा है, कोई भी अगर समस्या है तो आप उसको कैसे दूर कर सकते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में ही बात करेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे हमारे सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहें। आप भी अगर चाहते हैं कि आपके मोगरा के पौधे में एक एक ब्रांच पर पाँच पाँच, सात सात और नौ नौ कलियाँ बन करके आएँ, तो वो कौन सा fertilizer है जो हमने अपने पौधे में दिया है वो आप सबके साथ शेयर करेंगे और आपकी सभी समस्याओं को कैसे हम दूर कर सकते हैं उस पर भी बात करेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। अप्रैल का महीना शुरू हो गया है और अभी तक अगर आपके मोगरा के पौधे में कलियां बन करके नहीं आई हैं तो इसका मतलब है कि आपके मोगरा के पौधे की ग्रोथ नहीं हुई है, क्योंकि जब नई नई ब्रांचें निकल कर आती हैं, नई नई ग्रोथ होती है, उसी पर ये पौधा कलियां बनाता है। पुरानी ब्रांच पर मोगरा के पौधे में कलियां नहीं आती हैं और इसके लिए आपके पौधे में जो नाइट्रोजन और फास्फोरस है उसकी कमी होगी, जिसकी वजह से आपका पौधा ग्रोथ नहीं कर रहा। के लिए आप होममेड fertilizer दे करके इनकी कमी पूरी कर सकते हैं। एक चम्मच फ्रेश चाय की पत्ती या यूज़ की हुई एक मुट्ठी चाय की पत्ती दे करके आप अपने मोगरा के पौधे में नाइट्रोजन की कमी को दूर कर सकते हैं। आप चाहें तो कॉफ़ी पाउडर भी एक चम्मच पानी में घोल करके अपने मोगरा के पौधे में डाल दीजिए, इससे भी आपके मोगरा के पौधे में नाइट्रोजन की कमी दूर हो जाएगी। और मोगरा का पौधा हेवी फीडर है तो इसके लिए आप अगर आपके पास कोई कंपोस्ट है तो ज़रूर अपने मोगरा के पौधे को दीजिए, जिससे आपके पौधे की ग्रोथ तेज़ी के साथ होगी और उसमें नाइट्रोजन की कमी पूरी होगी। साथ ही साथ कोई भी कंपोस्ट जो होता है, चाहे वो गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट, उसमें और भी बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जो पौधे की ग्रोथ को तेज़ी से बढ़ाते हैं। तो महीने या दो महीने में कम से कम एक बार अपने मोगरा के पौधे को आप किसी भी तरीके का कंपोस्ट, चाहे गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट ज़रूर दीजिए, जिससे आपके पौधे की ग्रोथ तेज़ी से हो। अपने पौधे में नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ाने के साथ ही साथ आप अपने पौधे की जो ब्रांच है उसकी टिप को एक एक डेढ़ डेढ़ इंच कट कर दीजिए, जिससे जो आपके पौधे में ग्रोथ हार्मोन्स है वो एक्टिवेट हो जाएगा और आपके पौधे में नई नई ब्रांच निकलना शुरू हो जाएगा। पौधे में जो ग्रोथ हार्मोन्स होता है वो टिप पर होता है और जब आप टिप काट देते हैं तो वो एक्टिवेट हो जाता है, जिससे नई नई ब्रांच निकलनी शुरू हो जाती है। और जब पौधे की नई ग्रोथ होगी तो उसमें नई ब्रांचों पर कलियां भी बनने लग जाएंगी। लेकिन अगर आपका पौधा काफ़ी अच्छी ग्रोथ कर रहा है, नई नई ब्रांचें भी निकली हैं और उसमें कलियाँ तब भी नहीं बन के आई हैं। तो एक कारण ये भी हो सकता है कि हो सकता आपका पौधा किसी ऐसी जगह पे रखा हुआ हो जहाँ पर उसको प्रॉपर धूप ना मिल रही हो, इसकी वजह से भी आपके पौधे में कलियाँ बन करके नहीं आती। तो अगर पौधा किसी ऐसी जगह रखा है जहाँ पर उसे धूप नहीं मिलती है तो आप इसे ऐसी जगह पर रख दीजिए जहाँ पर उसे पूरे दिन की धूप मिले। कितनी भी गर्मी हो, मोगरा के पौधे को हमेशा धूप वाली जगह पे रखना चाहिए, शेड वाली जगह में नहीं। अब बात करते हैं वो कौन सा फर्टिलाइज़र है जिसकी कमी से भी आपके पौधे में कलियाँ बन करके नहीं आती हैं। तो वो है पोटास और फास्फोरस, जिसकी कमी की वजह से भी आपके पौधे में कलियाँ बन कर के नहीं आती हैं। तो अगर आप मार्केट से ला कर के फर्टिलाइज़र देना चाहते हैं तो इसके लिए डीएपी बहुत अच्छा फर्टिलाइज़र रहता है, जिसमें फास्फोरस की बहुत अच्छी मात्रा होती है, जो हमारे पौधे में कलियों को लाने और जड़ों के विकास में बहुत ही हेल्प करती है। लेकिन अगर आप मार्केट का फर्टिलाइज़र नहीं डालना चाहते हैं तो बहुत सारे ऐसे होममेड फर्टिलाइज़र हैं जिनको दे कर के भी हम पोटेशियम और फास्फोरस की कमी को दूर कर सकते हैं। तो ये है हमारे केले के सूखे हुए छिलके। जब भी आप केले के छिलकों को केले खाते हैं तो उन्हें फेंकने की जगह सुखा लीजिए और सुखा करके आप उन्हें पीस करके रख लीजिए, ऐसे ही रख लीजिए। दोनों ही तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हैं, भिगो करके इस्तेमाल कर सकते हैं या पीस करके इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने केले के छिलके को पीस लिया है और अपने इस पौधे में हम चार चम्मच भर करके इसको देने वाले हैं। जो केले का छिलका है उसमें पोटेशियम और फास्फोरस की भरपूर मात्रा होती है और नाइट्रोजन भी पाया जाता है। आपके पौधे के लिए बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र है। इसको चार चम्मच आप अपने पौधे की मिट्टी में डाल दीजिए, आपके पौधे में कलियाँ भर भर के आएंगी। आप जो डीएपी देंगे उसकी मात्रा ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर इतने बड़े गमले में आप देते हैं तो 10 से 12 दाने ही डालिए, ज़्यादा मात्रा नुकसान करती है। लेकिन अगर आप होममेड फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करते हैं तो कम ज़्यादा मात्रा हो जाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये हमारा दूसरा फर्टिलाइज़र है और ये है कंडे की या लकड़ी की राख, जो भी आपके पास हो आप अपने पौधे में एक चम्मच भर के डाल दीजिए। उसके बाद आप देखेंगे कि आपके पौधे की ग्रोथ भी बहुत अच्छी होगी और आपके पौधे में भर भर के कलियां आएंगी। इसके साथ ही साथ बहुत से लोगों की प्रॉब्लम होती है कि उनके पौधे में कलियां आ गई हैं लेकिन वो झड़ जाती हैं, तो ये पानी की कमी और पानी की अधिकता से भी हो सकता है। इसलिए जब पौधे में कलियां बन जाएं उस टाइम पर ना ही आपके पौधे की मिट्टी बहुत ज़्यादा सूखनी चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा पानी भरा रहना चाहिए। बहुत ज़्यादा पानी होने से भी कलियां झड़ जाएंगी और पानी की कमी होने से भी मुरझा करके कलियां झड़ जाएंगी। इसलिए पानी का भी आपको ध्यान रखना है। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं किसी अन्य टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।